तैमूर की नैनी की सेलरी को लेकर करीना ने किया ही ये खुलासा जाने क्या बोली करीना कपूर और सैफ अली खान के बेटे तैमूर अली खान अपने पेरेंस से भी ज्यादा पपुलर हो गए हैं और साथ ही उनकी नैनी भी काफी फेमस हो गई हैं जो हर वक्त तैमूर के साथ रहती हैं कुछ दिनों पहले ये खबर आई थी कि तैमूर की देख भाल करने के लिए उनकी नैनी करीब एक दशमलब पांच लाक रुपए सैलरी लेती हैं हाल ही में जब करीना कपूर से इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने बिलकुल हट कर जवाब दिया अरबाज खान के शो की पहली गेस्ट बनी करीना कपूर ने इस चैट शो पर पहली बार तैमूर की नैनी की सैलरी पर बात की अरबाज ने शो में जब करीना से तैमूर की नैनी की सैलरी को लेकर सवाल पूछा तो करीना कपूर ने कहा अच्छा सच में इसके बाद करीना ने कहा, सबसे जरूरी है आपके बच्चे का खुश रहना, अगर बच्चा सुरक्षित हाथों में है, वो खुश है तो ये बात मायने नहीं रखती है कि आप कितने पैसे बत और सालरी देते हैं, वैसे करीना कपूर ने इस बात पर भी हैरानी जटाई की कि को कैसे पता होता है कि मैं क्या सेलरी दे रही हूं करीना ने अर्बाज के शो में बताया कि तैमूर की सुरक्षा मेरे लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है ये मायने नहीं रखता है कि क्या फीज दी जा रही है अलागी अर्बाज से बाचीत में करीना ने तैमूर की नैनी की से सालरी चर्चाओं के आसपास ही हो बता दें कि तैमूर का ख्याल रखने वाली नैनी का नाम सावित्री है खबरों की माने तो अगर नैनी को कुछ वजहों से एक स्ट्रा वर्क करना पड़ता है तो उनकी सालरी बढ़कर एक दशमलव साथ पांच लाक रुपे प्रती महीना त भ्रती महीना तो उनकी सालरी बार्क रेंक को कुछ वजह वजाना तेंक बार्क करना तो ङचरती वाली पांच वाली नैन।